आप सभी को जय गुरुदेव एवं जय श्री माता रानी। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि प्रभु श्री विष्णु के अब तक नौ अवतार हुए हैं। दसवां अवतार जो कल्कि अवतार है वो अभी बाकी है। तो भगवान विष्णु को जो सबसे अत्यधिक प्रिय जो वस्तु है वो है वैजयंती और तुलसी। आइए सबसे पहले मैं आपको प्रभु विष्णु के जो दशावतार हैं उनके बारे में जानकारी दे देता हूँ। महाप्रलय होने से पहले प्रभु ने जो अवतार धारण किया वो था मत्स्य अवतार, जिसमें प्रभु विष्णु का जो नीचे का हिस्सा था, धड़ से नीचे का हिस्सा, वो था एक मत्स्य के रूप में, मतलब मछली के रूप में, जिससे कि उन्होंने जो महाराजा मनु थे उनकी नौका को पार लगाया था। उसके बाद फिर जब समुद्र मंथन हुआ, जब रत्नों की उत्पत्ति हुई, तो प्रभु विष्णु ने कूर्म अवतार को धारण किया। उसके बाद जब वेद चोरी होके पाताल में गए तो पाताल से पृथ्वी माता को निकालने के लिए प्रभु विष्णु ने वराह अवतार का धारण किया। उसके बाद जब भूतल पर अत्याचार बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो अत्याचारों को मिटाने के लिए भगवान विष्णु ने नरसिंह अवतार धारण किया। जब हिरण्याक्ष को पराजित करने के लिए भगवान विष्णु ने वामन अवतार लिया, बटुक। उसके बाद क्षत्रियों की बर्बरता को देखते हुए उनकी बर्बरता को मिटाने के लिए भगवान परशुराम का जो है विष्णु भगवान ने अवतार लिया और 21 बार क्षत्रियों से विहीन इस धरा को किया। उसके बाद प्रभु राम के रूप में अवतरित हुए। उसके बाद श्री विष्णु कृष्ण अवतार के रूप में अवतरित हुए और उसके बाद फिर बुद्ध अवतार में। अंतिम अवतार होगा कल्कि अवतार, जो कि कलयुग में होगा। इस प्रकार प्रभु विष्णु ने टोटल दस अवतार लिए, दस अवतार लिए, जिसमें से नौ प्रकट हो चुके हैं और दसवां अवतार प्रकट होगा। इसमें जो सबसे प्रचलित या सबको अत्यधिक प्रिय जो उनका स्वरूप था वो होता बाल कृष्ण का स्वरूप, अर्थात कृष्ण भगवान या फिर बांके बिहारी, लोग अन्य नामों से भी इनको जानते हैं। तो इन दसों अवतारों की साधना, क्या कोई ऐसी माला है जिस एक ही माला पर ये दस के दस अवतारों की साधना की जा सके? तो इसका उत्तर है हाँ। वैजयंती माला एक ऐसी माला है जिस माला पर प्रभु के सारे अवतारों की साधना की जा सकती है, या वो बुद्ध भगवान हो या कृष्ण अवतार हो या राम अवतार हो, परशुराम अवतार हो, कोई भी हो, क्योंकि उसके अंदर प्रभु विष्णु का तत्व समायो समायोजित होता है, अर्थात उनके अंदर वो तत्व पाया जाता है।
अमूमन लोग तुलसी को धारण करते हैं, लेकिन तुलसी को पहनने के बाद जो नियम है, आप प्याज लहसुन नहीं खा सकते, असौच में नहीं रह सकते। किंतु वैजयंती माला एक ऐसी माला होती है, ठीक है, वैजयंती माला एक ऐसी माला होती है जिसमें आप गृहस्थी के सामान्य नियमों का पालन करते हुए इससे जप भी जप भी कर सकते हैं, ठीक है, और इसको धारण भी कर सकते हैं। अपने आप में वैजयंती की एक अलग महिमा बताई गई है। वैजयंती एक दाना है, एक फल होता है। वैजयंती पेड़ के अंदर निकलने वाले फल को वैजयंती दाना बोलते हैं। ये पूर्ण रूप से प्राकृतिक होता है, बिल्कुल हीटेड नहीं होता, बिल्कुल ट्रीटेड नहीं होता। मथुरा वृंदावन की तरफ ही अत्यधिक मात्रा में पाए जाते हैं। और जितने भी वैष्णव संप्रदाय के लोग हैं वो या तो वैजयंती माला धारण करते हैं या फिर तुलसा जी की माला को धारण करते हैं। जो शैव संप्रदाय के लोग हैं वो रुद्राक्ष की माला को धारण करते हैं। तो जितने भी विष्णु संप्रदाय के लोग हैं, हरे राम harekrishna संप्रदाय के लोग हैं, ठीक है, कृष्ण मत के लोग हैं, तो वो लोग वैजयंती माला को धारण करते हैं। तो आप सभी लोगों के लिए janmashtami अर्थात प्रभु विष्णु के कृष्ण स्वरूप के प्राकट्य दिवस के उपलक्ष्य में संस्थान के द्वारा कुछ वैजयंती मालाएं तैयार की जा रही हैं, जो कि कृष्ण janmashtami की रात्रि को होगी। अर्थात जब प्रभु श्री कृष्ण के जन्म का अभिषेक होगा, उसी समय उस अभिषेक के माध्यम से इन मालाओं का निर्माण किया जाएगा। तो जो भी वैष्णव मत से <coughs> प्रेम रखते हैं या वैष्णव संप्रदाय को फॉलो करते हैं तो इस वैजयंती माला को अवश्य धारण करें। इससे मिलने वाले लाभ आप यूट्यूब पर या फिर गूगल पर सर्च करके भी देख सकते हैं। जिस प्रकार एक कोहिनूर को उसके बारे में व्याख्यान करने से, है ना, कोहिनूर की प्रतिभा पर दाग लगता है, उसी प्रकार वैजयंती माला है, जिसका जितना भी महिमा मंडन किया जाए वो उतना कम है। तो आप लोग इस वैजयंती माला को अवश्य धारण करें और अपने जीवन में प्रभु श्री कृष्ण का जो प्रेम है उसको लेकर आए, उनके आशीर्वाद को लेकर आए। आशा करता हूँ ये लघु जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक अवश्य करें, ठीक है, और इस माला को आप लोग अवश्य धारण करें। ये आप लोगों के लिए ऑफर प्राइस में दी जा रही है। इस पर 60% आपको केवल और केवल janmashtami तक के लिए ऑफ मिलेगा। उसके बाद ये माला अपने मूल जो रूप में है, मूल जो इसका शुल्क है उसमें आ जाएगी। तो आप लोग जल्दी से जल्दी और शीघ्र से शीघ्र इसको ऑर्डर करें। धन्यवाद।